हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ घर पे बना मक्खन, उससे तैयार किया हुआ desi ghee और साथ ही में ये घी तैयार करते वक्त जो खुरचन बच जाती है उससे बहुत ही टेस्टी एकदम डोडा बर्फ़ी जिस तरीके से बनती है वैसा टेक्सचर वाली एक मिठाई की recipe मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि घर पे हम मक्खन, घी और ये स्वादिष्ट बर्फ़ी सिर्फ एक ही चीज़ से कैसे तैयार करें। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि डेली बेसिस पे मैं आप सभी के साथ बहुत ही यूज़फुल रेसिपीज़ शेयर किया करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसके लिए आपको दूध उबाल लेना है, उसे फ्रिज में आपको रख देना है दो घंटे के लिए। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम वाला, ये भैंस का दूध है क्योंकि उसमें malai सबसे ज़्यादा अच्छी जमती है, उसे अच्छे से उबालने के बाद फ्रिज में रख दिया था दो घंटे के लिए, तो malai एकदम अच्छे से निकल आती है। और यहाँ पे एक डब्बा लिया है जिसमें हम ये malai निकालेंगे। ये डब्बा भी फ्रिज में ही रखा रहता है, सिर्फ malai निकालने के टाइम पे बाहर आता है। तो ऐसे करके आपको हफ्ते भर में या फिर जितना भी टाइम लगे आप अपने घर में एक डब्बा ले लें और उसे तब तक भर लें जब तक कि वो भरता नहीं है। एक हफ्ते में नॉर्मली आपका डब्बा भर जाएगा, इतनी malai इकट्ठा हो जाएगी। जब malai इकट्ठा हो जाए तो एक बड़ा भगोना लें और उसमें सारी की सारी malai निकालें। ये बहुत ही ट्रेडिशनल तरीका मैं दिखा रही हूँ। ये हाथ वाली मथनी आती है दोस्तों, इसकी सहायता से मेरी मम्मी निकालती हैं, तो आज मैं बिल्कुल वैसे ही दिखा रही हूँ। हालांकि आप मिक्सी में भी डाल के निकाल सकते हैं। जैसे ये एक बारी में निकल आएगा, मिक्सी में आप करोगे तो इतनी malai को मे बी दो बार चलाना पड़े। तो ये बहुत ही ट्रेडिशनल तरीका मैं दिखा रही हूँ। मिक्सी में कैसे निकालते हैं इसकी recipe मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। बाकी अगर आपके पास मथनी है तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें। एक बार malai को अच्छे से हिला लें। अगर आपके पास ये मथनी नहीं है तो घर में आ, कोई ना कोई चम्मच या आ, बड़ी करछी होगी, आप उसकी भी मदद से इसे हिला सकते हैं। फिर उसके बाद आप हैंड विस्क का भी यूज़ कर सकते हैं इसे चलाने के लिए। अब जैसे दोस्तों अगर गर्मी का टाइम है तो आपको थोड़ा सा ठंडा पानी इसमें डालना पड़ेगा, लेकिन अगर आ, सर्दियाँ शुरू हो गई हैं या सर्दी वाला टाइम है तो थोड़ा सा गुनगुना पानी जाता है, तो इस चीज़ का खासा ध्यान रखना है। यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी डाल रहे हैं, यानी कि जो बाहर रखा हुआ पानी होता है। अभी इस टाइम पे जैसे सितंबर, अक्टूबर, नवंबर वाले टाइम पे आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला पानी डाल सकते हो। बाकी दिसंबर, जनवरी, फरवरी वाले टाइम पे आपको थोड़ा गुनगुना पानी डालना है, क्योंकि मक्खन ऊपर आने में सहायता देता है। बाकी गर्मी हो तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया, फ्रिज में रखी हुई बॉटल उसका पानी आप डालें तो आराम से आ जाएगा। अभी आप देखोगे दो बार, मतलब दो तीन मिनट के लिए मेरी मम्मी इस तरीके से चलाएंगी और मक्खन धीरे धीरे आपको ऊपर फ्लोट करता हुआ दिखना शुरू हो जाएगा। मक्खन हल्का सा पीले रंग का आप देख सकते हो। तो ये बटर मिल्क से अलग हो चुका है इस पॉइंट पे, लेकिन थोड़ा सा और चलाएंगे ताकि इकट्ठा हो जाए। तो ये ट्रेडिशनल तरीका है घर पे मक्खन निकालने का।
हम सभी के घर पे मुझे पूरा विश्वास है कि दादी, नानी, मम्मी में से कोई ना कोई तो ये काम करता ही होगा। तो बहुत सारे लोगों को ये चीज़ें नहीं पता हैं, हालांकि बहुत सिंपल होता है इसे निकालना, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आप सभी के साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि इसी एक वीडियो में मैंने आप सभी के साथ तीन recipe, बहुत ही यूज़फुल recipe शेयर की है। अक्सर हम इससे निकलने वाली करौनी को फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं उसी से मिठाई भी बना के दिखाऊंगी, जो कि सच में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। आप किसी को खिलाओगे तो कोई पहचान नहीं पाएगा कि घी के बचे हुए खुरचन से आपने बनाई है। ये देखिए मक्खन निकल आया है। अब आपको हाथों का यूज़ करके मक्खन को अलग निकाल लेना है, क्योंकि अब हम जा रहे हैं इससे घी बनाने। अगर आपको मक्खन ऐसे ही खाना है तो आप किसी डब्बे में निकाल के रख लें, मतलब इसमें से लिक्विड वाला पार्ट हटा दे और मक्खन मक्खन निकाल के डब्बे में रख ले। लेकिन हमारे यहाँ इससे घी बनने जा रहा है तो डायरेक्टली हम लोग कढ़ाई में डाल रहे हैं, क्योंकि अब इसे हम पकाएंगे। ये देखिए हाथ से इस तरीके से करेंगे तो एक साथ मक्खन बड़े आराम से इकट्ठा हो जाएगा। ऊपर हल्का होके इकट्ठा हो चुका है, बस हल्के हाथ से ऐसे करें और मक्खन हमारा निकल आएगा। दोस्तों, अगर आप बाज़ार वाले पैकेट वाले टोन्ड मिल्क के साथ मलाई इकट्ठा करके घी बनाओगे तो घी नहीं बनेगा, मैं आपको पहले ही बता दे रही हूँ। ये मैं ट्राई कर चुकी हूँ, उसमें से ऑलरेडी सारा क्रीम निकाल लिया गया होता है, उसमें से ना मक्खन बनेगा ना घी बनेगा, आपकी पूरी की पूरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो हमेशा कोशिश करें या तो फुल फैट वाला मिल्क यानी कि फुल क्रीम वाला मिल्क, उससे निकली हुई मलाई के साथ आप बनाएं। टोन मिल्क के साथ मलाई निकाल के घी बनाने का कोई फ़ायदा नहीं। ये हमारे घर पे मतलब डेयरी से दूध आता है, पैकेट वाला हम लोग अभी इस्तेमाल नहीं करते, तो आप उनकी मलाई देखिए कितने कितना ज़्यादा मक्खन निकला है। अब इसे कढ़ाई में डाल के हम पकाएंगे। शुरुआत में आप हाई फ्लेम रख सकते हैं क्योंकि इसे मेल्ट ही करना है, हमें पिघलाना है। जो हमने मथनी ली थी उसे भी आप कढ़ाई में डाल सकते हैं, क्योंकि उसके कोने कोने पे मक्खन लगा हुआ है, गर्मी पाके वो पिघल जाएगा। जो चीज़ हमारे हाथों से नहीं निकल पाई है वो भी आराम से निकल जाएगी। वैसे तो ये मक्खन किसी भी तरीके के पराठे के साथ या चूल्हे वाली रोटी के साथ या मोटी रोटी के साथ या फिर नॉर्मल रोटी के साथ भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। हल्का सा नमक आप डाल दीजिए बस, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। घर का शुद्ध सफ़ेद मक्खन है ये। ये देखिए यहाँ पे ये पिघल चुका है। बस आपको अब तब तक पकाना है जब तक कि इसमें से आपको घी सेपरेट, मतलब घी इसमें से अलग होके दिखना ना शुरू हो जाए। इसमें ना नीचे एक खुरचन बनती रहती है, बनती रहती है, आपको उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो एक तरीके से घी की इम्प्योरिटी होती है जो कि नीचे कढ़ाई में इकट्ठा होती रहेगी। बस आपको बीच-बीच में इसे चलाते रहना है। आपको देख के ही अंदाज़ा मिल जाएगा। जैसे अभी जो घी फ्लोट होके ऊपर तो आ गया है, लेकिन इसमें से इम्प्योरिटी अलग नहीं हुई है और ये अभी एक तरीके से मटमैले रंग का दिख रहा है। घी एकदम अलग होके पीला पीला सा दिखना चाहिए, ट्रांसपेरेंट सा, तो आपका घी तैयार हो जाएगा। आपको इस काम में 10 से 15 मिनट लग सकते हैं मीडियम फ्लेम पे। बस आप इसको लगातार चलाते रहें।
एक बार में दोस्तों डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम घी हमारे घर में तैयार हो जाता है एक बार की इकट्ठा की हुई malai से। तो एक बहुत अच्छा तरीका है घर पे ही घी बनाने का और इसका स्वाद बाज़ार वाले घी से दस गुना क्या सौ गुना ज़्यादा बेहतर होता है। ट्राई करके देखिएगा। दाल में थोड़ा सा डाल दीजिए या रोटी में लगा दीजिए, एकदम अलग फ्लेवर आ जाता है। ये देखिए पीलापन आपको दिखना शुरू हो गया होगा। अभी थोड़ी देर के बाद ये कम्प्लीटली पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट पीला हो जाएगा। तो ये है हमारा घर का तैयार किया हुआ शुद्ध देसी घी। ये देखिए आपको खुरचन अब अलग दिख रही है, जैसे फटा हुआ दूध होता है ना, बिल्कुल वैसा दिख रहा है, लेकिन ये खुरचन अभी लाल होगी दोस्तों, हमें इसे इतना पकाना है। अभी घी कम्प्लीटली अलग नहीं हुआ है, तो थोड़ा सा चेक करते हुए अंदाजे से खुरचन धीरे धीरे आपको आकार में भी छोटी हुई होती हुई दिख रही है, क्योंकि वो घी में पक रही है और घी भी अलग हो रहा है। इस पॉइंट पे अगर आप छान लोगे तो आपको उतना घी नहीं मिलेगा जितना मिलना चाहिए। जब तक खुरचन का ये टेक्सचर नहीं आता है तब तक आपको पकाना है। बस हमारा घी ऑलमोस्ट बन के तैयार है। इसे हम कढ़ाई को बंद कर देंगे और यहाँ पे मैं स्टील का इस तरीके से बाल्टी है, इसमें हम खाली कर रहे हैं, तो हम गरम-गरम खाली कर सकते हैं क्योंकि स्टील की छन्नी है, स्टील की बाल्टी। अगर आप किसी प्लास्टिक वाले कंटेनर में रख रहे हैं घी तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही करें, नहीं तो जो डब्बा है वो पिघल जाएगा। अब इसे हम छान लेंगे, खुरचन अलग कर लेंगे और घी अलग कर लेंगे। अब मैं आपको दिखाती हूँ घर का तैयार किया हुआ शुद्ध देसी घी कितना ज़्यादा प्योर है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, घी तैयार करते हैं बट शायद उन्हें पता नहीं होगा, तो उन सारे दोस्तों के लिए बहुत ही यूज़फुल है ये खुरचन। दोस्तों या तो आप चीनी मिला के खा लेते होगे, गुड़ मिला के खा लेते होगे, या फिर कुछ लोग तो फेंक भी देते हैं कि कोई काम नहीं है। लेकिन इसमें इतनी अच्छी मात्रा में घी है और इतना प्योर घी है कि फेंकना कोई अक्लमंदी का काम नहीं है। अब इसकी मैं बहुत अच्छी मिठाई बना के आपको दिखा रही हूँ जो कि आप कभी भी बना सकते हैं। ये नॉर्मल बाज़ार वाली किसी भी खोए की मिठाई से भी ज़्यादा टेस्टी होती है। एक बार ट्राई करके देखिएगा तो आपको समझ में आएगा। अब इसमें अपने मनपसंद का कोई भी मेवा डाल दें। मैंने थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ नारियल, बादाम, ये दो चीज़ें ही डाली थी, अभी मेरे पास वही थी। बाकी आप कोई भी मेवा डाल सकते हैं अपने मनपसंद का। इसे हल्का सा भून लेंगे ताकि मेवे में हल, हल्का सा क्रंच आ जाए। ऑलरेडी खुरचन पका हुआ है। अब इसमें हम डाल देंगे गुड़। आप गुड़ की बजाय चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मुझे गुड़ के साथ थोड़ा अच्छा लगता है, तो गुड़ अपने स्वादानुसार जितना भी मीठा आपको ये बनाना है वो डाल दें। गुड़ थोड़ा सा और बारीक फोड़ के आप डालें, मैंने ऐसे ही डाल दिया था। और इसमें डाल देंगे एक कटोरी के जितना दूध। जितना खुरचन बचा था, मुझे इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी दूध की। इससे क्या होगा ना, कढ़ाई में भी जो खुरचन लगी है वो दूध की सहायता से निकल आएगी और इसे बाइंडिंग देने में आराम रहेगा हमें। और एक तरीके से जैसे kalakand की मिठाई होती है ना, kalakand हो गया, डोडा बर्फ़ी हो गया, बिल्कुल वैसा टेक्सचर आ जाएगा पाँच मिनट के अंदर अंदर। लग रहा है ना कितना सुपर टेम्पटिंग, और खाने में बेहद टेस्टी होता है। इसे हम अब सेट कर लेंगे।
लेकिन उसके पहले फ्लेवर के लिए मैं डाल रही हूँ हरी इलायची का पाउडर थोड़ा सा थोड़ा सा और पकाएंगे। अब ये सेट करने के लिए बिल्कुल रेडी, हमारी कढ़ाई भी एकदम अच्छे से साफ़ हो चुकी है। तो देखा ना, इस एक वीडियो में मैंने कुछ भी वेस्ट नहीं किया, सारी की सारी चीज़ों के साथ मैंने आपको तीन तीन recipe बताई है। I just hope कि आप सभी को यूज़फुल लग रहा हो। अगर यूज़फुल लग रहा है ये वीडियो तो दोस्तों देर किस बात की है, सिर्फ एक लाइक लाइक बटन ही तो दबाना है और शेयर करना है अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके के वीडियोज़ ज़्यादा से ज़्यादा उन तक पहुँचे। अब नीचे मैंने एक नॉर्मल पेपर रख दिया, उस पर हल्का सा मैंने घी लगा दिया था, उसके ऊपर ये मिठाई सेट कर दी। ये जुगाड़ है घर पे butter पेपर बनाने का, जो कि मैं अपनी बिस्किट वाली रेसिपीज़ में कई बार शेयर कर चुकी हूँ। इसे हम मैंने फ्रिज में रख दिया था करीबन दो घंटे के लिए। इसमें इतनी मात्रा में घी है कि बड़े आराम से दो घंटे में ये सेट हो जाएगा। अब इसका जो पेपर है इसे हम अलग कर लेंगे। नॉर्मल पेपर मैंने कॉपी वाला यूज़ किया है, लेकिन देखिएगा कितने आराम से निकल आएगा। बस होता क्या है ना कि उसमें थोड़ा सा फ़ैट होना चाहिए और ऑलरेडी मैंने नीचे थोड़ा सा घी लगा दिया था। ये निकल आया। अब अपने मन चाहे शेप दे दें, मैं स्क्वायर में कट कर रही हूँ क्योंकि मुझे बर्फ़ी बनानी है। आप डायमंड स्क्वायर जैसा भी मन हो आपका वैसा काट सकते हैं। वैसे तो आप इसके लड्डू भी बना सकते हैं, लेकिन बर्फ़ी देखने में थोड़ी सी सुंदर लगती है। ऊपर से मैंने थोड़े से बादाम के कतरन डाले हैं ताकि देखने में सुंदर लगे। आप चाहे तो चांदी का वरक वगैरह भी लगा सकते हैं, बट ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, लग रहा है ना इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा अमेजिंग। ये मिठाई कोई नहीं बता सकता कि आप घी के खुरचन के साथ आपने तैयार की है। मुंह में एकदम दानेदार घुल जाने वाली, सुपर टेस्टी। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। एक बार के बने हुए घी में सिर्फ इतनी ही बनी थी, तो आप डिपेंड करता है कि आपने कितनी malai इकट्ठा करके घी बनाया है। तो ये पाँच से छः पीसेस बने थे। तो दोस्तों I hope आप सभी को आज की ये मेरी recipe, मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगा हो। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा। दोस्तों अगर आप मेरे से कोई और भी recipe सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं, मैं डेफिनेटली उन पर भी वीडियोस बनाऊंगी। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye and enjoy this recipe. और मुझे यहाँ आके वापस बताना ना भूलें कि आपकी ये सारी रेसिपीज़ कैसी बनी। Take care, bye bye.